Hello friends, welcome back to my YouTube channel जिसका नाम है cook with Afshan. फ्रेंड्स, हम बनाने वाले हैं आज राजस्थान की एक फ़ेमस डिश जिसका नाम है daal baati. तो गाइस, जिन्होंने नहीं किया है मेरे चैनल को सब्सक्राइब, जल्दी से कर लें वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और करें बेल आइकन को हिट, जिससे उनको मेरी सारी आने वाली न्यू न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो गाइस चलिए फटाफट से हम बनाना स्टार्ट करते हैं आज की हमारी recipe.
गाइस, मैंने यहाँ एक कप काली मसूर ली है, इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और इसको वॉश करने के बाद हम प्रेशर कुकर में इसको तीन सीटी आने तक गलाएंगे। यहाँ मैंने तीन कप पानी लिया है जो मैंने मेज़रमेंट किया है। एक ही बाउल से अगर आप दाल ले रहे हैं तो एक कटोरी मेज़रमेंट है तो उसका तीन कप, तीन कटोरी डालेंगे। अगर कप से ले रहे हैं तो तीन कप उसका ट्रिपल डलेगा। वन टीस्पून इसके अंदर हम नमक, वन टीस्पून इसके अंदर red chilli powder ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे एंड नेक्स्ट इसके अंदर हम जिंजर गार्लिक पेस्ट लेंगे वन टीस्पून।
इसके अंदर एक प्याज काट के डाल देंगे,
ऐड कर देंगे और पकने देंगे। फिर हम लेंगे आटा लगाएंगे। तो मैंने यहाँ पे चार कप गेहूं का आटा यानी wheat flour use किया है। ये मैंने मेज़रमेंट ले लिया है, तो ये चार कप है। अब इसके बाद नेक्स्ट इसके अंदर हम जो sooji होती है वो ऐड करेंगे। sooji मैंने आधा कप ली है और यहाँ पे एक कप ही मैंने besan लिया है।
अब हम इसके अंदर oil ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे one fourth cup mustard oil लिया है। आप और रिफाइंड oil भी यूज़ कर सकते हैं या इसके अंदर घी भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद एक टेबल स्पून नमक ऐड करेंगे और वन फोर्थ टी स्पून इसके अंदर baking soda. अब इसी को अच्छे से सबको मिक्स कर लेंगे अच्छे से और इसको हम धीरे धीरे पानी ऐड करके इसका एक अच्छा सा आटा लगा लेंगे। आटा में सख्त नहीं लगाना है ज़्यादा, बस एक नॉर्मल सा रोटी का बनाते हैं उससे थोड़ा टाइट रखेंगे। देखिए मैं दिखा देती हूँ, बस इतना ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी। अब इसको हम अच्छे से oil से एक कोट कर देंगे उसके ऊपर ताकि ये सूखे ना, या तो आप इसके ऊपर एक गीला कपड़ा भी डाल सकते हैं, लेकिन oil से होता है कि थोड़ा ये चिकना हो जाता है। अब इसको हम ढक
इसको ढक के इस तरीके से साइड में रख दीजिए और हम नेक्स्ट अपनी दाल देख लेंगे। तो दाल हमारी गल चुकी है जितनी देर में हमने आटा तैयार किया। अब इसको एक स्पून से या एक मैशर की हेल्प से जो हमारी दाल है उसको मैश कर लीजिए। आप चाहें तो मसूर की दाल, अरहर की दाल, बाटी को किसी के साथ भी खा सकते हैं। हमारे यहाँ ये बाटी के साथ खाई जाती है। तो मैंने बाटी तैयार कर ली है, बॉल्स बना के उसको इस तरीके से बनाया है। अब हम tadka तैयार करेंगे। तो यहाँ लहसुन लिया है मैंने दो, किया है एक टेबल स्पून अमचूर पाउडर, छः सात हरी मिर्चें ली हैं, गरम मसाला लिया है वन टीस्पून, दो तेज़ पत्ते, एक टेबल स्पून ज़ीरा, तीन से चार लौंग, चार से पाँच cloves लिए हैं और वो काली मिर्च ली है, प्याज ली थी रफली चॉप और लाल मिर्च। अब हम तेल गरम करेंगे या घी, जिससे भी आप फ्राई करना चाहें। तो मैंने यहाँ पे देसी घी ले लिया है और मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून से थोड़ा ज़्यादा देसी घी यूज़ किया है। अब इसको हम गरम करेंगे अच्छे से। उसके बाद इसके अंदर हम दोनों bay leaves ही ऐड कर देंगे। तेज़ पत्ते जो हैं वो हम डालेंगे, जो हमने तड़के के लिए रखे थे। उसके बाद जब ये फ्राई हो जाए तो ज़ीरा, जो वन टेबल स्पून ज़ीरा लिया है वो ऐड कर देंगे। ज़ीरा अच्छे से फ्राई हो जाए। आप हींग भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरे घर हींग थोड़ा कम खाई जाती है। ज़ीरा फ्राई होने के बाद इसके अंदर हम लाल खड़ी मिर्च ऐड कर देंगे, सूखी ड्राई वाली, और हमारी लौंग और काली मिर्च इसके अंदर डाल के अब हम इसके अंदर ये प्याज ऐड कर देंगे। और ये लहसुन जो है हमने क्रश किया हुआ है वो भी ले सकते हैं। मैंने cloves को अच्छे से कट किया है, रफली चॉप कर लिया है इसकी जो लहसुन की cloves थी। अब हम इसको अच्छे से प्याज का कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे हमारे तड़के को। ये बिल्कुल ब्राउन हो जाएगी अब हमारी प्याज, जब तक हम इसको फ्राई कर लेंगे। धीरे धीरे इसको चलाते हुए फ्राई करेंगे। गाइस daal baati बहुत ही यम्मी बनती है, इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और हाँ, अगर आप क्या कहते हैं इसको उड़द की दाल से भी खा सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। पर मेरे यहाँ पे इसे ब्लैक वाली चन masoor daal के साथ ही खाना पसंद किया जाता है। तो हमारी प्याज ऑलमोस्ट तलने लगी है, गोल्डन होने लगी है। हमारा tadka ऑलमोस्ट तैयार होने वाला है। तो हमारी प्याज गोल्डन होने लगी है। अब इसके अंदर हम green chilli ऐड कर देंगे और यहाँ पे ड्राई मैंगो और garam masala powder. आप dry mango powder अगर आपके पास नहीं है, अगर आपके पास कच्चा मैंगो जो मार्केट में आता है, वो जो सीज़न में आता है, अगर वैसे तो आप तो हर सीज़न मिलता है, अगर वो चाहें वो भी डाल सकते हैं, उससे भी अच्छा टेस्ट हमारी दाल के अंदर आता है, एक खटास वाला टेस्ट जो होता है थोड़ा सा, ये हमारा। और इमली भी यूज़ कर सकते हैं। तो हमारा tadka तैयार हो चुका है। इसके अंदर हम ये हमारी दाल ये हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। और अगर आप चाहें तो दाल को ऊपर से घी और हींग के साथ फ्राई कर सकते हैं। ये मेरी ऑलमोस्ट फ्राई हो चुकी है। जब खाने की तैयारी होगी इसके ऊपर हम हींग का tadka लगा देंगे घी के साथ। घी गरम करके उसके अंदर हींग बस हल्की सी डालेंगे और इसका tadka एक दोबारा दे सकते हैं। अब इसके ऊपर हम फ्रेश mint और फ्रेश कोरिएंडर डालिए, बहुत अच्छा लगता है इसके अंदर फ्रेश कोरिएंडर और फ्रेश mint. और mint तो इसका जान है। देखिए मैंने इसके ऊपर बहुत सारा ग्रीन mint डाला है।
सीजनल सीजनल इसका स्टार्ट हो चुका है mint का, फ्रेश mint हमें मिल जाएगा मार्केट में। अब हमारी नेक्स्ट है बाटी बनाने की तरीका। तो यहाँ मैं आज तवे पे बाटी बना के दिखा रही हूँ। आपके पास अगर मोटा कोई तवा है जिस पे आप रोटी बनाते हो या tadka लगाते हैं, या आपके पास कढ़ाई हो जो थोड़ा बेस उसका थोड़ा भारी हो, मतलब पतला नहीं होना चाहिए वरना हमारी बाटी जल्दी जल जाएगी और अंदर तक cook नहीं हो पाएंगी। ये मेरा बहुत मोटा बेस का तवा है, तो यहाँ मैंने अपनी बाटी इसके ऊपर लगा दी है और इसको हम बिल्कुल लो फ्लेम पे रखेंगे। ये हल्की ब्राउन होने लगी हैं, इसको हम पलट लेंगे। ये आप जो बाटी कुकर आता है उसमें ही बना सकते हैं और आप चाहें तो इसको अवन में भी सेम इस तरीके से बना सकते हैं, लेकिन जिनके पास अवन ना हो वो बाटी का ये मेथड फॉलो कर सकते हैं। तो देखिए मेरी बाटी अच्छे से मतलब एक गोल्डन कलर इसके अंदर हल्का हल्का आने लगा है और इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे रखना है। अगर आप गैस स्टोव पे बना रहे हैं, इंडक्शन बना रहे हैं, तब भी इसकी हाई लो नहीं होनी चाहिए, फ्लेम नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल एक लो रखना है। अब हम क्या करेंगे, हमारी बाटी तैयार हो गई है, हम लेंगे देसी घी। आपको गाइस यहाँ पे अगर आपके पास देसी घी नहीं है या आपको देसी घी खाना पसंद नहीं है ज़्यादा, तो आप यहाँ पे रिफाइंड oil भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने इसको को डीप फ्राई करने के लिए देसी घी का यूज़ किया है। ये होममेड देसी घी है। इसकी receipe इंशाल्लाह आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो देखिए बाटी जो है हाफ़ cook हो गई है, मतलब अंदर तक जो है हो गई है, पक चुकी हैं। अब इसको इस तरीके से आपको पुश करना है और इसको हमें इसके अंदर फ्राई कर लेना है। बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम फ्राई करेंगे। और जितना स्मॉल साइज़ आप बाटी का बनाएंगे, अगर आप इस प्रोसेस से बना रहे हैं तवे पे या कढ़ाई में या कुकर में, pressure cooker में, तो आपको बिल्कुल इसका साइज़ बहुत छोटा और इसकी थिकनेस को बहुत कम रखना है। मतलब आपको ज़्यादा मोटी नहीं बनानी है वरना ये अंदर से cook नहीं हो पाएगी। ये बहुत easy method है, मतलब अगर आपके पास अवन नहीं है या आपका बाटी कुकर नहीं है तो आप इस तरीके से बाटी बना सकते हैं। तो यहाँ मैंने बहुत छोटी साइज़ की और बहुत ही पतली बनाई है, ज़्यादा मोटी नहीं है। तो ये अंदर से cook हो चुकी हैं। अब हम इसको डीप फ्राई करेंगे तो ये फुल्ली cook हो जाएंगी। ये मैंने इसको धीमी धीमी आंच पे बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको cook करना स्टार्ट किया है और इसकी जो ऊपर की लेयर है वो आप देख सकते हैं गोल्डन होना स्टार्ट हो चुकी है। अब इसको टर्न करते जाएंगे और इसको धीरे धीरे करके फ्राई करते जाएंगे। और देसी घी की खुशबू वाह क्या आ रही है। देसी घी में कोई चीज़ पकती है तो उसकी खुशबू अलग ही आती है। तो इस तरीके से हम सारी बाटियों को फ्राई कर लेंगे। ये इस तरीके से देखिए कितनी अच्छे से फ्राई होके कलर चेंज आ गया है बिल्कुल इसका, और इतनी अच्छी खाने में बनी थी, बहुत ही टेस्टी। ये पलट लीजिए और इसको सर्व करेंगे बढ़िया चटनी, अचार और कचूमर या सैलेड जो भी आपके पास हो, दही, रायता और मसूर की दाल। वाह वाह वाह, ये बहुत ही बहुत ही डिलीशियस एक receipe आज आपके साथ मैंने शेयर करी है। प्लीज़ इसको फॉलो करिएगा और बनाइएगा। ये फ्राई हो गई है, मैंने प्लेट में निकाल ली हैं। अब हमारी daal baati की receipe आज हो चुकी है कंप्लीट। खाने के लिए हमारी डिश लग गई है, प्लेट सर्व हो चुकी है, चटनी है, कचूमर है, सैलेड है और इसको हम मसूर की दाल के साथ गर्मा गर्म सर्व करेंगे। गाइस, इस रेसिपी को ज़रूर ज़रूर बना के देखिएगा। Bye bye, take care.